नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे विलेज एगरिकल्चर असिस्टेंट के पदबर निकली वी वेकेंश के बार में साथ मैं चर्चा करेंगे कितने पोस्ते हैं कौन अपलाई कर सकता है क्या एज क्वालिफिकेशन चाहिए उस सभी के बार में ते वीडियो सुरू से अन तक जरूर देखें यह आंदर पर देख सरकार के दोर वेकेंश निकली है जिसमें और आपको अपलिकेशन फिलप करनी है और इसकी पोस्तों की बात किजए तो पोस्ते हैं विलेज एगरिकल्चर असिस्टेंट ग्रेट सेकंड की टोटल 674 पोस्ते हैं और इसकी एज लिमिट की बात किजए त तो 14600 से लेकर 44870 रुपया आपको मिलेंगे इसके अलावा इसकी जो पीडिएप है वो आप हमारे टेलिग्राम चैनल से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी इसके जो परफोर्मा या फिर ओनलाइन जो अप बात करते हैं की टोटल पोस्टों की और इसका जो रिटन एक्जाम है वो होगा एक सितंबर 2019 को यानि रिटन एक्जाम मिश्चित है एक सितंबर 2019 होगा और इसका जो भी होल टिक्ट आई है फिर एडमिट काईड है वो तीन दिन पहले इसकी ऑपिशिल साइट पर उपलब् पोष्ट हैं विजे नेग्रम केंदर 490 पोष्ट हैं विशाका पढ़नें के अंदर 210 सो भाड़ मीश्चित गोदावरी के अंदर 818 वैस्ट गदावरी के अंदर 282 पोस्ट हैं और कुनूल के अंदर 590 पोस्ट हैं वाइसर कडपा के अंदर 324 पोस्ट है यानि टोटल 6714 पोस्ट है काफी अच्छी पोस्ट है गोवर्मेंट पर्मानेंट वेकेंशी है जुरूर अप्लाई कीजिएगा अब बात करते हैं कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क के द्वारा साथ में इंडिया नर्शिंग कॉंचिल ओप एग्रिकल्चर रिसर्च आइसी ए आर के द्वारा एफिलेटेड होंचे वो इंसिट्यूट या इसके अलवाब दो साल का अगर आपने डिप्लोमा के है अग्रिकल्चर पोल्टेक्निक के अंदर या फिर दो साल का डिप्लोमा है अग्रिकल्चर पोल्टेक्निक अग्रिकल्चर इंजिनियरिंग के अंदर रिकूगनाइज बाइद ए एंजी आर एउ इंसिटूट के द्वरा या फिर आपने बीसी की है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं लेकिन उसके बाद आपको बीसी बीजड यानि दो साल का डिप्लोमा एग्रिकल्चर पोल्टेक्निक के लिए करना पड़ेगा तब ही आप इलजीबिलेटी हासिर कर सकेंगे हर्दर प्रमोशन के लिए अब बात करते हैं एज की तो एज 18 से 22 साल तक हैं तो अप्लाई कर सकते हैं लेकिन जो कंड़ेट SCST हैं जो बैकपर क्ला प्रमोशन के रूप में चूट मिलेगा अब बात करते हैं इसकी फीश स्ट्रेक्चर की देख सकते हैं जिसमें SCST बैकवर्ड फिजिकली हैंडिकप्ट एक्स सर्विस्में उसके लिए 200 रुपे फीश लगेंगे इसके लाए जो अधर कैटिगरी उनको 22 रुप देने पड़ेंगे नि टोटल पांच सुर्पे देने पड़ेंगे और यह अगर एक से ज्यादा सीटी चुनते तो तीन सीटी चुन सकते हैं पर देक सीटी के लिए 100 रुपे फीश देनी पड़ेगी अब बात करते हैं इनकी सलेबस और जो एक्जाम स्कीम उसके बार में त सो ही मैं टाइम मिलेगा आपको तोटल टेर्सों क्योंन होंगे जर्ट मिर्ट का टाइम मिलेगा और टेर्ट सोheen नम्मर का होगा परते जो क्यूस रहे कर को दो जिरो पुएंच दो पान्स या पिर एक बटे चार नेग tradCCL पूरा पूरा स्लेवस आप देख सकते हैं यह पार्ट फरस्ट के लिए स्लेवस है और यह पूरा पूरा पार्ट सेकंड के लिए स्लेवस है यह आप देख सकते हैं यह पूरा स्लेवस है और रिजिस्टेशन करने के लिए आपको सबसे पहले इसके ऑफिसल साइट पर जाना अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा से शेयर कर दीजी तो चलिए दोस्तों मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टोपिक की साथ अब तक लिए जय हिंद जय बार्द